असलम्लेकु मेरी यूट्यूब फैमिली उमीद करती हैं आप सब ख्यारिय से होंगे ठीक होंगे और जहां कहीं पर भी रहें अल्लापा की अमान में रहें आमीन तो आज है जी 29 रमजान तो जहां जहां पर भी इद है मेरी तरफ से आप सब को इद मुबारिक और आज की दिन को इंजुआए करें तो यहां पर जी आज का व्लॉग मैं स्टार्ट करूंगी जी 12.30 से मैं उठी और जो मेरे रूटीन के काम है वो मैंने किये तो मैं उठी तो अमी जो है कप्रे वखरा स्टिच कर रही थी और लोगों को भी आखरी टाइम तक याद आता है कप्रे स्टिच करवाना और साथ ही अमी ने यहां पर डाल और चिकन भी रखा हुआ था कबाब बनाने के लिए क्योंकि हमारे घर में ज़्यादा था चिकन के कबाब खाय जाते हैं और सब के फेवरिट भी यही है बहुत ही मज़ए की और बहुत जबतास सी रेस्पी लेकराई हैं हूँ आप लोग इस रेस्पी को ज़रूर ट्राय कीजेगा और इंड तक देखिएगा तो आज जिसमें आपके लिए है रेस्पी लेकराई हूँ वह रखा ही टुकरे लाजानिया शाही टुकरे लजानिया बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहां पर खोया रेडी करना है तो यहां पर हम एक पैन लेंगे और हम इसमें आइल डाल देंगे टू टेबल स्पून हम यहां पर आइल डालेंगे अब मैँ इसमें डाल 강ई हाफ कप की क्रीब छीनी अगर आप लोग ज़ादा मीठा खाते हैं तो ज़ादा भी ले सकते हैं छीनी चीनी डालने के बाद अब मैं इसको मिक्स करूंगी और उसके बाद मैं डाल दूंगी जी पाउडर मिल्क थोड़ा थोड़ा करके मैं पाउडर मिल्क डालूंगी और यहां पर मैंने लिया था पाउडर मिल्क दो कप थोड़ा थोड़ा करके मैं डालती जाओंगी और इसको म डाल देने हैं दो एदद मेरे यहां पर यहां नहीं त्यूज फैट रीजियी 4 और हमें यहां पर सफ्ट कोया चाहिए वियह संफ्ट Bog नहीं हमें कोयाना है left चाहिए और उसके बाद मिन एक ह rifles के लिए को रैलिए कोक्रsy civ 01 storm हो चुकी है अब मैं फलेम ओफ करूँगी और इसके बाद जी अब मैं दूप का सेर Bennett करेंगी तो यहाँ पर दूद का सिरप रेड़ी करने के लिए मैंने दो कप लिया था जी दूद वन टेबल स्पून मैंने यहाँ पर लिया था कॉन फ्लॉर और चीनी मैंने ली थी फोर टेबल स्पून पिर जी मैंने यहां पर क्या किया एक बरतल लिया इस में दूद आड़ किया और जब तक दूद को बॉइल आएगा मैं क्या करूंगी कान फेमें थोरा सा पानी आड़ करके इसको मिक्स कर लंगी अच्छे से जब तक बॉइल आता है तो मैंने सोचा क्यों ना इसको मिक्स का लिया जाए तो यहां पर जी दूद में बॉइल आ गया अब मैं इसमें आड़ करूंगी जी चीनी और चीनी को मिक्स करेंगे तो जी अब मैं यहां पर आड़ करूंगी कॉन फ्लार थोड़ थोड़ा करके मैं conflare add करूंगी और इसको mix करूंगी और हमें ज़्यादा थिक सीरप नहीं चाहिए तो ये देखें जी इस तरह का हमें सीरप चाहिए ज़्यादा गाड़ा हमने सीरप नहीं करना तो यहां पर सीरप भी हमारा रेड़ी हो चुका अब हम flame off करेंगे यहां पर शाही टुक्रे लाजानिया बनाने के लिए मैंने हस्बे जुरूरत ब्रैट के स्लाइस लिए पर अब मैं क्या करूंगी इनके किनारों को काट लूँगी तो यहां पर मैंने सारे ब्रैट के स्लाइस को साइड से कट कर लिया अब मैं इनको fry करूंगी आप एक पैन ले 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 या तवा ले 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 जिस पर रोटी बनाते हैं तो उसमें आयल डालेंगे और इस तरह से करके हम bread के slice को रखते जाएंगे और bread के slice हमने light golden करने है light golden brown जैसे ही light golden brown कलर के होंगे मैं इनको निकाल लूँगी तो यहाँ पर देखें इस color के यह देखें इस तरह के होने चाहिए अब यहाँ पर ready हो चुकी है अब मैं इनको निकाल लूँगी अब हम ready करेंगे शाही टुक्रे लाजानिया सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे हम एक dish ले लेंगे तो यहाँ पर मेरे पास यह वाली dish थी तो मैंने यह वाली यूज की अगर आप लोगों के पास चोरस dish हो तो आप लोग वो यूज करें तो सबसे पहले dish में मैं add कर दूँगी सिरप और सिरप को डाल के अच्छे से हम फिला लेंगे तो उसके बाद मैं रख दूँगी जी bread के slice यहाँ पर मैं bread के slice रखूंगी और यहाँ पर जी एक bread के slice को मैं cut करके रख दूँगी क्योंके पूरा नहीं आ रहा था इस तरह से cut करके मैं दो parts में रख दूँगी तो यहाँ पर जी अब मैं add कर दूँगी दुबारा से सिरप और सिरप डालके अच्छे से हमने इसको set कर लेना है और अब जी मैं add कर दूँगी जी कोया जो मैंने आप लोगों के सामने ready किया था कोया डालके उसको अच्छे से set कर लेना है और अब मैं add कर दूँगी यहां पर थोड़े से पिस्टे और थोड़े से बदाम और पिर दुबारा से मैं ब्रेड के स्लाइस रखतूंगी और पिर दुबारा से मैंने क्या किया जी सिरप लगाया और सिरप लगाने के बाद फिर मैंने खोया लगाया और बदाम पिस्ते वगरा एज़ किये और फिर दुबारा से मैंने एक और लेयर लगा दी थी ब्रेड की और इसी तरह हमने रेडी का लेना है सारा जितनी लेयर्स लगती है उतना जादा मज़े का बनेगा और एंड में मैंने गार्निश का लिया था जी बदाम पिस्तों से तो यहां पर रेडी हो चुका हमारा शाही टुकरे लाजानिया बहुत ही मज़े की डिश है तो आप इस रेस्पी को ईद पर जुरू ट्राइ कीजिएगा बहुत ही मज़े की मने थी आप लोग भी इस ईद पर इसको बनाएं और सब को खुश कर दें और अगर आपको मेरी रेस्पी अच्छी लगी है तो मुझे कमेंट करके लाजमी बताईएगा तो यहां पर जी मेरी सिस्टर भी आ चुकी थी तो मेरी सिस्टर और मेरी अमी मिलकर 푸ूड करी थी फिर इसने आते सार मंणा कर दिया कि इतना कुछ बनाने की जरूरत नहीं है किविए मैंने यहां पर थोड़ा सा बेसन रीडी का लिया पकोरों के लिए किविए बच्छों को तो पकोरे पसंद होते हैं इसलिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा बेसन एड़ कर लिया और बेसन में मैंने नमक, थोड़ा सा चार्ट मसाला और साबस जीरा मैंने एड़ कर दिया था और यहाँ पर थोड़ी सी ज्वैन एड़ कर दी थी और कुटी कोई लाल मिर्च मैंने एड़ कर दी थी और मैंने जल्दी जल्दी में बनाये थे और इतने क्रिस्पी बने थे इतने मज़े के बने थे ये पकोड़े और मैंने थोड़ा सा पानी डाल के इनको अच्छे से मिक्स का लिया था अच्छे से मैंने बेसन को पैंटी लगा ली तो जी इस तरह से हमने पैंटी लगा ले नहीं अच्छे से बेसन का तो हाँ जी मैंने पकोरों के लिए बेसन रेडिका लिया था और यहां पर मैंने आलू लिये और आलू का छिलका मैंने उता लिया था तो जल्दी जल्दी से मैंने आलू का छिलका उतारा और साथ ही मैंने जी आलू मैंने कट कर लिये इस तरह से मैंने आलू कट किये थे चिप चिप्स वाली शेप में क्यूंकि बच्चे जादा तर इस तरह के चिप्स खाते हैं प्याज वाले नहीं खाते हैं तो इस तरह के मैंने कट कर लिये थे तो यहां पर जी सारे मैंने आलू कट कर लिये थे पकोरों के लिए और मैंने जल्दी जल्दी से बेसन में जिप्स करके म और मैं निकाल के इस ताह से रखती जा रही थी और दूसरी तरफ मैं फ्राइ करती जा रही थी तो यहां पर जी हमारे पकोरे भी रेड़ी हो चुके थे बहुत ही मज़े के बने थे तो यहां पर जी हमारा दस्ताखान भी रेड़ी हो चुका था तो सब बच्चे सब आके बैठ गे थे तो सिस्टर ने इतना कुछ बनाने नहीं दिया था तो जादा तर फूट और पकोड़े और स्मोसे वगरा ही थे और शर्बत वगरा था तो दिस्टर खान पर बच्चा पार्टी की वज़े से बहुत ज़दा मज़े की रोनके थी तो यहां पर जी सब ने रोजा इफ़तार का लिया था हूँ यहां पर जी यह देखें जी माशाला मारी बच्चा पार्टी सारी नमास पार रही थी यह देखें जी तो सब बच्चे जब नमास पार रहे थे तो नूर फात्मा नहीं थी उसमें तो फिर जी नूर फात्मा कहती है मैं भी नमास पारूंगी मेरी भी वीडियो बनाओ फिर मैंने क्या किया जी वो जी नमास पार रही थी फिर मैंने नूर फात्मा की वीडियो बनाई चोटी मैडम की यह देखें जी माशाला तो यहाँ पर जी जो मैंने रैस्पी रेडी की थी वो बार बार लाइट जाने की वज़े से फ्रिज में ठंडी नहीं हुई थी तो मैंने फ्रीजर में रखती थी कि जल्दी ठंडी हो जाए तो यहाँ पर सिस्टर लेकर आई थी के दो पिर मैंने क्या जी यह कट का लिया था और इस तहर से मैंने निकाल लिया था और उसके बाद जी मैंने सब को डाल के दिया ताके यह खाएं और यहाँ पर जी सिस्टर भी खारी थी और मैं भी खार थी और बहुत मज़े की बनी थी आप लोगे इस आइद पर इसको जरूर ट्राइ कीजिएगा बहुत मज़ा आएगा यहां पर मैं करती हूँ जी वीडियो का एंज उमीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो थम्जब देना मत बूलिएगा और अगर आप न्यू है मेरे चैनल पर तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और जादा सब्सक्राइब करें अगली वीडियो तक के लिए मुझे दीजे इजाज़त दौाओं में याद रखिएगा टेक केर अलाहाफेज